नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में 67th BPSC और बिहार दरोगा के लिए आधुनिक भारत का इतिहास से संबंधित इम्पोर्टेंट सभी पॉइंट को डिस्कस करेंगे। ठीक है, आधुनिक भारत के कहाँ से डिस्कस करेंगे हम लोग, तो यूरोपीय कंपनियों के आगमन से लेके उन्नीस सौ सैंतालीस तक, ठीक है, उन्नीस सौ सैंतालीस तक, और सारे आपके पार्ट बाई पार्ट आएंगे। ठीक है, सारे जो है पार्ट बाई पार्ट आएंगे। हम प्रयास करेंगे कि वीडियो जो है कम से कम आपका आधा घंटा के ऊपर का हो। ठीक है, और देखिए अगर इस वीडियो को पूरा आप देखते हैं तो पहले आप एक बार वीडियो देख लीजिए, आठ से दस मिनट वीडियो देखिए, उसके बाद आपको इसका इंपॉर्टेंस समझ में आ जाएगा। अगर आप देखिए इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा जो सीरीज हम लोग का आएगा, तो बिहार दरोगा और BPSC का गारंटी देते हैं आपको हिस्ट्री में एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। ठीक है, जिस प्रकार से नोट्स बनाया गया है उस प्रकार से लोग नोट्स बनाने का प्रयास करते हैं, आईएएस में दिन रात अपना ज़िंदगी खपा देते हैं, लेकिन इस प्रकार के बेचारे नोट्स बनाने में उनको बहुत समस्या आती है। ठीक है, जब आपको सामने में बना के मिल रहा है तो आप लोग इसका फ़ायदा उठाइए। ठीक है, ये आपके पार्ट फर्स्ट है, यहाँ पर देख लीजिए ये पार्ट फर्स्ट है। तो सबसे पहले आइए देखते हैं हम लोग यूरोपीय कंपनियों के आगमन में देखेंगे पुर्तगाली के बारे में। ठीक है, पुर्तगाली में सबसे पहले कौन आता है भारत, तो वास्को डी गामा आता है। और कब आता है, चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में भारत में आता है। भारत के लिए जो है नई समुद्री के मार्ग की खोज कौन करता है, तो वास्को डी गामा करता है। और वास्को डी गामा को भारत के जो समुद्र, नई समुद्री मार्ग की खोज में सहायता कौन करता है, तो अहमद इबन मजीद एक व्यक्ति था। तो अहमद इबन मजीद जो आपके जो वास्को डी गामा को सहायता करता है भारत में पहुंचने में। कालीकट के शासक जो है जमोरिन के द्वारा स्वागत किया जाता है जब वास्को डी गामा कालीकट के तट पर पहुंचते हैं तो। और साथ में आपको याद रखना है कि यहाँ पर जो है अरब व्यापारी जो वास्को डी गामा जब आता है भारत में कालीकट पर, तब जब जमोरिन स्वागत करते हैं तो अरब व्यापारी विरोध भी करते हैं। विरोध करने का कारण है आर्थिक, नोट कर लीजिएगा, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। उसके बाद है कि काली मिर्च के व्यापार से जो है साठ गुना अधिक मुनाफा कमाता है कौन, तो साठ गुना अधिक मुनाफा कमाता है वास्को डी गामा। ठीक है, सारे के सारे आपके पॉइंट है। ठीक है, सारे के सारे आपके पॉइंट है। उसके बाद है कि जब पुर्तगाली भारत में आ जाते हैं तो धीरे धीरे ये भारत में अपना पैर पसारने लगते हैं। तो उसके बाद जो है फ्रांसिस्को दा अल्मेडा एक आपके वायसराय भारत में बन के आता है पुर्तगाली का। ठीक है, तो भारत में प्रथम पुर्तगाली वायसराय एवं गवर्नर कौन था, तो फ्रांसिस्को दा अल्मीडा, ये पूछा जाता है, पंद्रह सौ पाँच में आता है। और इसी के द्वारा फ्रांसिस्को दा अल्मीडा के द्वारा ही ब्लू वाटर पॉलिसी, शांत जल की नीति दी जाती है। आपसे पूछ लेगा एग्जाम में कि ब्लू वाटर पॉलिसी और शांत जल की नीति किसके द्वारा दी गई है, तो फ्रांसिस्को दा अल्मीडा के द्वारा दी गई है। ठीक है, हिंद महासागर में प्रभुत्व स्थापना हेतु।
उसके बाद नेक्स्ट है अल्फांसो द अल्बुकर्क, ये भी आपके पुर्तगाली वायसराय और गवर्नर है। भारत में पुर्तगाली शक्ति का जो है वास्तविक संस्थापक कौन है? तो वास्तविक संस्थापक आपको अल्फांसो द अल्बुकर्क ही है, ठीक है। 1510 ईस्वी में जो है बीजापुर के शासक से यूसुफ आदिल शाह से गोवा गोवा छीन लेता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत पूछा जाता है क्वेश्चन कि बीजापुर के जो शासक हैं, बीजापुर के शासक से जिनका नाम है यूसुफ आदिल शाह से गोवा कौन छीन लेता है? तो अल्फांसो द अल्बुकर्क छीन लेता है। और कब छीन लेता है? तो 1510 ईस्वी में छीन लेता। नेक्स्ट है कि मलक्का एवं हार्मुज जो स्ट्रेट है, इन दोनों स्ट्रेट पर अधिकार कौन कर लेता है? तो अल्फांसो द अल्बुकर्क कर लेता है। साथ में आपको याद रखना है कि यूरोपीय एवं पुर्तगाली का प्रथम जो दुर्ग है उसका निर्माण कहाँ पर किया जाता है? प्रथम दुर्ग का तो कोचिंग में, ठीक है, कहाँ पर? कोचिंग में। और कब किया जाता है? 1503 ईस्वी में किया जाता है। इसे नोट कर लीजिएगा, ये पूछा जाता है कि पुर्तगाली अपना प्रथम दुर्ग का निर्माण कहाँ पर करते हैं? तो कोचिंग में करते हैं, कोरल कोचिंग केरल में। और कब करते हैं? तो 1503 में। उसके बाद देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में, अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी, इसका आरंभिक वर्ष देखिए तो सबसे पहले जो 1599 ईस्वी में जो है इंग्लैंड में एक मर्चेंट एडवेंचर्स मर्चेंट एडवेंचर्स नामक दल द्वारा इसकी स्थापना की जाती है। और दिसंबर 1600 ईस्वी में जो है महारानी एलिजाबेथ प्रथम, याद रखिएगा पूछा जाता है, महारानी एलिजाबेथ प्रथम द्वारा जो है कंपनी को, ये आपकी कंपनी कहाँ पर है? इंग्लैंड में, और उसको जो है पूर्व के साथ व्यापार, भारत पूर्व में है इंग्लैंड का, ठीक है ना, तो पूर्व के साथ व्यापार करने हेतु जो है अधिकार पत्र प्रदान किया जाता है। और जो अधिकार पत्र है शुरुआत में कितने वर्षों के लिए दिया जाता है? तो शुरुआत में आपके पंद्रह वर्षों के लिए दिया जाता है, ठीक है, पंद्रह वर्षों के लिए। आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि जब अधिकार पत्र दिया गया ईस्ट इंडिया कंपनी को ईस्ट के साथ व्यापार करने के लिए, तो उस समय भारत का शासक कौन था? ये कंपनी की जब स्थापना हुई तो उस समय भारत का मुगल शासक कौन था? तो अकबर था। कौन था? अकबर। ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, तो इसे नोट कर लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आप लोगों को पूरा वीडियो ध्यान से देखना है, अगर आप लोग पूरा वीडियो देखिएगा तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, ठीक है। उसके बाद है कि सोलह सौ ग्यारह ईस्वी में कंपनी द्वारा जो है सर्वप्रथम अस्थायी कारखाना कहाँ पर लगाया जाता है? तो मछलीपट्टनम में लगाया जाता है। मछलीपट्टनम में आप लोग बताइएगा कि मछलीपट्टनम वर्तमान में किस राज्य में स्थित है। और 1611 ईस्वी में जो है उस समय जो मुगल के शासक कौन थे? तो जहांगीर थे। कौन थे? जहांगीर थे। आपको याद रखना है, अस्थायी था। उसके बाद 1613 ईस्वी में जो है सूरत में अंग्रेजों का प्रथम अस्थायी कारखाना स्थापित होता है 1613 में, तो इम्पोर्टेंट है। उसके बाद नेक्स्ट है कि आपका है फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी, हम लोग तो देख चुके हैं, अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी देख चुके हैं, ये आपका है फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी। तो इसका मूल नाम क्या था? तो इसका मूल नाम था कंपनी देश इंदेश ओरिएंटल ओरिएंटलेस, ठीक है, ओरिएंटलेस नाम आपको बस सिर्फ आपको याद रखना है कौन सी कंपनी है, तो फ्रेंच कंपनी है। इस तरीके से याद रखिएगा। ये नाम तो इतना पूछेगा मुश्किल है, ये नाम पूछेगा। और स्थापना कब की जाती है, इंपॉर्टेंट है, सोलह सौ चौंसठ में जो आपके फ्रेंच कंपनी है उसकी स्थापना की जाती है। और इसका संस्थापक कौन था? तो कॉल्बर्ट था। कॉल्बर्ट कौन था? तो जो उस समय फ्रांस था उसके वित्त मंत्री थे, ठीक है, वित्त मंत्री थे कॉल्बर्ट। लुई चौदहवें के मंत्री यहाँ पर लिखा गया है, तो आपको याद रखना है लुई चौदहवें के वित्त मंत्री थे। निर्माण जो है राज द्वारा किया गया था, मतलब कि जो कंपनी थी जो आपके अंग्रेज ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो आपके प्राइवेट व्यक्ति के द्वारा की गई थी, जबकि जो फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी है वो सरकार के द्वारा की जाती है, ठीक है, इसीलिए बोला गया राज के द्वारा। उसके बाद है कि खर्च हेतु धन जो है राज द्वारा प्रदत्त था, जो भी कंपनी की स्थापना पर धन खर्च हो रहा था वो आपके राज्य सरकार के द्वारा दिया जा रहा था, फ्रांस के राज्य सरकार के द्वारा। उसके बाद है सोलह सौ सड़सठ ईस्वी में जो है फ्रांसिस कैरो अभियान दल के साथ भारत रवाना होता है सोलह सौ सड़सठ में। और उसके बाद एक सोलह सौ अड़सठ में जो है सूरत में प्रथम फ्रांसीसी व्यापारिक कारखाने की स्थापना होती है, तो इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए कहाँ पर, सोलह सौ अड़सठ में जो है सूरत में सूरत में प्रथम फ्रांसीसी व्यापारिक कारखाने की स्थापना सोलह सौ अड़सठ में होती है। उसके बाद है कि वन सिक्स सिक्स नाइन में जो है मछलीपट्टनम में जो है दूसरी फ्रांसीसी कोठी की स्थापना की जाती है। पहली कहाँ पर? पहली सूरत में, दूसरी आपके मछलीपट्टनम में स्थापित करता है। जबकि जो ईस्ट इंडिया कंपनी है पहली अस्थायी कंपनी कहाँ स्थापित करता है? तो सोलह सौ ग्यारह में कहाँ पर करता है? मछलीपट्टनम में। और अस्थायी कहाँ पर करता है? सोलह सौ तेरह में कहाँ पर करता है? कहाँ करता है? सूरत में, ठीक है, कहाँ करता है? सूरत में, याद रखिएगा सूरत में करता है, ठीक है। नेक्स्ट है महत्वपूर्ण तथ्य, अंग्रेजों के व्यापार केंद्र के लिए जो है हुगली के स्थान पर सूतानुति, जिसे बोलते हैं सुतनौती, का चयन जो है करने वाला कासिम बाजार की फैक्ट्री का प्रमुख कौन था? तो जॉब चौरनौक था। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, कौन है? जॉब चौरनौक है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि कोचिंग जो है ब्रिटिश उपनिवेश के तहत सम्मिलित कब होता है? तो कोचिंग जो है ब्रिटिश उपनिवेश के अंतर्गत कब आता है? तो अठारह सौ चौदह ईस्वी में आता है, अठारह सौ चौदह ईस्वी में आता है। और उसके बाद नेक्स्ट है कि अंग्रेजी शासनकाल में अफीम उत्पादन हेतु प्रसिद्ध भारतीय राज्य था, तो कौन था? बिहार था, ठीक है, बिहार इंपॉर्टेंट है, इसे नोट कीजिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है कि पुर्तगालियों को जो है स्वाली नामक स्थान पर हराने वाले अंग्रेज अधिकारी का नाम क्या है? ये पूछा जाता है, बहुत पूछा जाता है। उस अधिकारी का नाम क्या था? तो थॉमस बेस्ट उस अधिकारी का नाम था, ठीक है, थॉमस बेस्ट। उसके बाद है कि हुगली को हुगली को बंगाल की खाड़ी में जो है समुद्री लूटपाट के लिए अड्डे के रूप में प्रयोग करने वाले यूरोपीय शक्ति का नाम क्या था? तो उस शक्ति का नाम है पुर्तगाली। क्या नाम है? पुर्तगाली उस शक्ति का नाम है। नेक्स्ट है कि यूरोपीय व्यापारियों कंपनियों के भारत आने का क्रम क्या है? तो इसमें आपको याद रखना है कि सबसे पहले पुर्तगाली आते हैं। कब आते हैं? चौदह सौ अंठानवे में आते हैं और सबसे लास्ट में जाते हैं। ठीक है, जो पुर्तगाली हैं सबसे पहले आते हैं भारत में और सबसे लास्ट में जाते हैं। ठीक है, ये बात को याद रखना है, सबसे पहले आते हैं और सबसे लास्ट में जाते हैं। जबकि जो फ्रांसीसी है सबसे लास्ट में आता है और भारत से सबसे पहले चला जाता है। उसके बाद अंग्रेज बीच में आता है, अंग्रेज बीच में आता है। ठीक है, पुर्तगाल के बाद डच आता है और डच के बाद अंग्रेज आता है और अंग्रेज के बाद आपको डेन आता है और डेन के बाद आपके फ्रांसीसी आता है। ठीक है, तो आपको ये पांचों नाम याद रखना है। क्या कैसे याद रखना है? पुर्तगाली सबसे पहले आता है, सबसे लास्ट में जाता है। फ्रांसीसी जो है सबसे पीछे आता है, सबसे पहले जाता है। अंग्रेज आपके बीच में रहता है। ठीक है, अंग्रेज आपके बीच में रहता है। इस तरीके से आपको याद रख लेना है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि भारत में जो है सबसे पहले चौदह सौ अंठानवे ईस्वी तथा सबसे अंत में उन्नीस सौ इकसठ वाली यूरोपीय शक्ति थी, तो उसका नाम क्या था? पुर्तगाली था। और उन्नीस सौ इकसठ में किसे छोड़ा गया था? तो गोवा को, गोवा आज़ाद हुआ था। ठीक है, गोवा। उसके बाद नेक्स्ट है कि यूरोपीय शक्तियों में सर्वप्रथम भारत में समुद्रिक व्यापारिक केंद्र स्थापित किया, तो किसने स्थापित किया? तो पुर्तगाली व्यापारियों के द्वारा स्थापित किया गया था, पुर्तगाली व्यापारियों के द्वारा स्थापित किया गया था। और कहाँ पर स्थापित किया गया था? तो कहाँ पर स्थापित किया गया था? कोचिंग में। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट है कि पुर्तगालियों ने अपनी दूसरी फैक्ट्री कहाँ पर स्थापित की थी? तो दूसरी फैक्ट्री जो है कन्नूर में स्थापित की थी, इंपॉर्टेंट है। हुगली स्थित पुर्तगाली बस्तियों को पूरी तरह से नष्ट किया गया, तो किसके द्वारा नष्ट किया गया था? तो मुगल बादशाह शाहजहां के द्वारा नष्ट कर दिया गया था। नेक्स्ट है कि मुसलीपट्टनम, मुसलीपट्टनम प्रथम डच फैक्ट्री की स्थापना स्थल है, इंपॉर्टेंट है। मुसलीपट्टनम जो है प्रथम डच फैक्ट्री का स्थापना स्थल है। नेक्स्ट है कि पिपली, पिपली जो है डचों की बंगाल में प्रथम कंपनी का स्थापना स्थल है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे, सिंपल पूछ देगा कि पिपली जो है ना किस राज्य में है, तो कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल में। ठीक है, ये नोट कर लीजिएगा। तो पिपली जो है डचों की बंगाल में प्रथम कंपनी फैक्ट्री का स्थापना स्थल था। और कंपनी की स्थापना कब की जाती है डचों के द्वारा? तो सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में की जाती है। इतना आपको याद रखना है। ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ पर कि विभिन्न यूरोपीय कंपनियों, विभिन्न यूरोपीय कंपनियाँ उसका स्थापना व किस कंपनी की स्थापना कब की जाती है, ठीक है। तो देख लीजिए, तो सबसे पहले देखिए पुर्तगाली कंपनी है, इसकी स्थापना कब की जाती है, तो चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में, चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में जो है पुर्तगाली कंपनी की स्थापना की जाती है। इसका नाम क्या है, एस्तादो द इंडिया, इसे पढ़ लीजिएगा। उसके बाद जो है पंद्रह सौ निन्यानवे में जो है अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की जाती है और सोलह सौ दो में जो है डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की जाती है और सोलह सौ सोलह, सोलह सौ सोलह में जो है डेन ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना। ईस्ट क्यों लगा हुआ है, ईस्ट क्यों लगा हुआ है आपको पता है? क्योंकि देखिए ये सब यूरोपियन कंट्री हैं और इनको व्यापार करना है ईस्ट से, किससे? ईस्ट, ईस्ट मतलब श्रीलंका से, भारत से, इंडोनेशिया से, मलेशिया से, म्यांमार से, थाईलैंड से, इसीलिए बोलते हैं ईस्ट, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी, इस बात को ध्यान रखना है। और सोलह सौ चौंसठ में सबसे लास्ट में कौन है, तो फ्रांसीसी कंपनी की स्थापना की जाती है, ठीक है, इतना आप समझ गए हैं। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, उसके बाद महत्वपूर्ण कुछ संधियाँ देखिए जो आपके एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, ठीक है। तो महत्वपूर्ण संधियाँ में सबसे पहले देखिए इलाहाबाद की संधि। इलाहाबाद संधि से जो है BPSC डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है कि जो है इलाहाबाद का संधि कब हुआ, ठीक है। जैसे दो संधि हुआ तो पूछ देगा कि अंग्रेज और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के मध्य संधि कब होता है, ये पूछता है। आप जो प्रीवियस क्वेश्चन है उसे उठा के देख लीजिएगा। तो कब हुआ है, तो बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को, बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को, डेट याद रख लीजिएगा, इसमें डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, डेट पूछा जाता है। उसके बाद है द्वितीय संधि। तो द्वितीय संधि कब होता है इलाहाबाद का, तो पहला संधि आपका हो गया अंग्रेज एवं मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय से, ठीक है। और जो दूसरा आपके संधि है इलाहाबाद की, ये किसके साथ होता है, तो अंग्रेज और अवध के नवाब शुजा उद्दौला से होता है। और कब होता है, तो सोलह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को, चार दिन पहले होता है मुगल, मुगल के जो शासक हैं शाह आलम द्वितीय से, और चार दिन बाद जो होता है शुजा उद्दौला जो अवध के नवाब हैं, ठीक है। तो ये दोनों याद रखिएगा, आपसे एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, नोट कर लीजिएगा, वी बी आई में मार्क कीजिएगा। बार बार आप लोग को वीडियो रिवीजन करना है, अगर बार बार देखिए आपको BPSC पास करना है, बिहार दरोगा पास करना है, तो आपको पूरा हिस्ट्री पर कमांड होना चाहिए। और बिहार स्पेशल, बिहार स्पेशल भी आपके लिए हम लाएंगे, तो आपको दो क्षेत्र पर कमांड होना चाहिए, और किस पर, करेंट पर और साइंस पर। अगर इतना आप कर लेते हैं, आपको तो पॉलिटी आता ही है, सभी लोग को लगभग आता है, ज्योग्राफी आता ही है, आता है ना, तो फिर दिक्कत क्या है, आराम से हो जाएंगे, आप लोगों को सिर्फ रिवीजन करना है। उसके बाद है कि मंगलोर की संधि पूछा जाता है, तो मंगलोर की संधि किसके किसके बीच में होता है, तो अंग्रेज और टीपू सुल्तान के बीच में। कब होता है, तो सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में होता है, ठीक है, सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में होता है। उसके बाद नेक्स्ट है कि मद्रास की संधि। मद्रास की संधि जो है किसके किसके बीच में होता है, तो मद्रास की संधि जो है हैदर अली और अंग्रेज़ों के बीच में होता है। कब होता है, वन सेवन सिक्स नाइन, मतलब कि सेवेंटी सिक्सटी नाइन में, ठीक है, सेवेंटी सिक्सटी नाइन में होता है, इसे नोट कर लीजिएगा। और जी मंगलोर वाला था कब हुआ था? सत्रह सौ चौरासी में। इसमें आपको याद रखना है कि जो टीपू सुल्तान है, ये जो टीपू सुल्तान है, टीपू सुल्तान के पिताजी कौन है? हैदर अली। नोट कर लीजिएगा, हैदर अली जो है टीपू सुल्तान के पिताजी थे। उसके बाद याद रखना है सालबाई की संधि। सालबाई की संधि कब होता है? तो सत्रह सौ बेरासी ईस्वी में होता है और किसके किसके बीच में होता है? तो अंग्रेज और मराठों के बीच में होता है। चारों पॉइंट को आपको नोट कर लेना है, तो पाँच पॉइंट यहाँ पर हो गया है। उसके बाद नेक्स्ट है कि प्रथम डच व्यापारिक केंद्र, जो प्रथम डच व्यापार जो प्रथम डच व्यापारिक केंद्र आपके कहाँ पर स्थापित किया गया था? तो नोट कर लीजिए, जो आपके डच हैं उनका व्यापारिक केंद्र कहाँ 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 पर था पूछा जाता है। तो नागपट्टनम में था, चिनसूरा में था, मछलीपट्टनम में था, सूरत में था, पिपली में था, भरूच में था, आगरा में था, कोचिंग में था और अहमदाबाद में था, ठीक है, सबको याद रखना है। उसके बाद है कि अंग्रेजी फ्रांसीसी संघर्ष, जो अंग्रेज और फ्रांसीसी के बीच में संघर्ष होता है उसके बारे में यहाँ पर दिया गया है, ये भी बहुत पूछा जाता है एग्जाम में। तो इसमें है कि जो कर्नाटक का प्रथम युद्ध कब होता है? तो कर्नाटक का जो प्रथम युद्ध है सत्रह सौ छियालीस से अड़तालीस के बीच में होता है। और इसका कारण क्या था? तो अंग्रेज कैप्टन बर्नेट के नेतृत्व में जो है अंग्रेजी सेना द्वारा कुछ फ्रांसीसी जहाज़ों पर अधिकार कर लिया जाता है। उसके बाद जो है कर्नाटक का प्रथम युद्ध शुरू हो जाता है, ठीक है। और उसके बाद नेक्स्ट है, इसी में आगे पॉइंट है कि ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार युद्ध का विस्तार मात्र नहीं माना जाता है किसे? तो कर्नाटक युद्ध को, ठीक है। ऑस्ट्रिया के जो उत्तराधिकार युद्ध का विस्तार मात्र नहीं माना जाता। आपको पता है कि यूरोप में जो है ऑस्ट्रिया से युद्ध चल रहा था यूरोप में। उसके बाद है ये जो संधि है, जो युद्ध है, एक्सला सापेल की संधि, एक्सला सापेल की संधि सत्रह सौ अड़तालीस से ऑस्ट्रिया का उत्तराधिकार का युद्ध समाप्त होता है, ठीक है। तो आपको याद रखना है जो कर्नाटक का जो प्रथम युद्ध भारत में भी होता है तो किस संधि के माध्यम से समाप्त हो जाता है? तो एक्सला सापेल की संधि के माध्यम से पूछा जाता है, वीवीआई है। उसके बाद है कि बांडीबास का युद्ध कब होता है? तो सत्रह सौ साठ में होता है। किसके किसके बीच में होता है? तो अंग्रेज बना फ्रांसीसियों के बीच में होता है। कब होता है? जनवरी सत्रह सौ साठ में। इसमें आपको याद रखना है कि आयरकुट, जो आयरकुट है अंग्रेजों का नेतृत्व करता है, जबकि फ्रांसीसी का नेतृत्व कौन करता है? तो काउंटी डी लाली, काउंटी डी लाली। इसमें परिणाम क्या होता है? तो इसमें परिणाम क्या होता है? तो अंग्रेज जो है जीत जाता है, अंग्रेज जीत जाता है और जो काउंटी डी लाली है उसे फ्रांस उसे फ्रांस बुला लिया जाता है, उसे फ्रांस वापस बुला लिया जाता है, ठीक है।
उसके बाद है महत्वपूर्ण वर्ष के बारे में यहाँ पर देखिए 1505 है, ठीक है, 1505 आपको याद रखना है। फ्रांसिस्को द अल्मेडा, जो फ्रांसिस्को द अल्मेडा है, अज्जी द्वीप और कन्नानौर, इसे बोलते हैं कन्नूर भी, इस पर जो है पुर्तगाली दुर्ग का निर्माण किया जाता है। कब किया जाता है? 1505 में, ठीक है। पुर्तगाली दुर्ग का निर्माण कब किया जाता है? 1505 में, और कहाँ पर? कन्नूर और अज्जी द्वीप पर। उसके बाद आपको आगे अज्जी द्वीप मतलब कि जो शायद लक्षद्वीप को बोला जा रहा है, ठीक है, किसे बोला जा रहा है? लक्षद्वीप को। एक बार चेक कर लीजिएगा आप लोग। उसके बाद आपको याद रखना है पंद्रह सौ उनतीस से पंद्रह सौ अंठानवे, ठीक है, पंद्रह सौ उनतीस से पंद्रह सौ अंठानवे गवर्नर कौन है पुर्तगाल का? तो गवर्नर उस समय Nino da Cunha, Nino da Cunha पुर्तगाली गवर्नर यहाँ पर लिखा गया है। उसके बाद है पंद्रह सौ चौंतीस गयासुद्दीन महमूद शाह बंगाल का ये शासक था, इसके द्वारा जो है सतगांव और चटगांव पुर्तगालियों को फैक्ट्री स्थापित करने की अनुमति दे दी। तो किसके द्वारा दिया जाता है? सतगांव और चटगांव में। तो पुर्तगालियों को जो है फैक्ट्री स्थापित करने की अनुमति गयासुद्दीन महमूद शाह के द्वारा दिया जाता है, जो बंगाल का शासक है। उसके बाद नेक्स्ट याद रखना है उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ इकसठ में जो है Manuel Antonio Vassalo da Silva Goa का पुर्तगाली गवर्नर था। ये क्वेश्चन में पूछा जाता है, ठीक है, ये क्वेश्चन में पूछा आपसे जाता है कि उन्नीस सौ इकसठ में जो है गोवा है, उन्नीस सौ इकसठ में ही भारत गोवा, गोवा को अपने अंदर ले लेता है, ठीक है। तो उन्नीस सौ इकसठ में जो है Manuel Antonio Vassalo ए सिल्वा जो है गोवा का गवर्नर जनरल था। पुर्तगाली शक्तियों का जो है भारत से पलायन कब हो जाता है? तो उन्नीस सौ इकसठ में हो जाता है, उन्नीस सौ इकसठ में, ठीक है। उसके बाद आपको याद रखना है सोलह सौ इकसठ के बारे में, यहाँ पर याद रखिएगा सोलह सौ इकसठ में क्या होती है? तो चार्ल्स द्वितीय जो इंग्लैंड के सम्राट हैं और कैथरीन कौन है? पुर्तगाल की राजकुमारी है, इन दोनों के बीच में क्या होता है? विवाह होता है, ठीक है। एक आपके इंग्लैंड के सम्राट हैं, हैं चार्ल्स द्वितीय और एक आपके पुर्तगाली राजकुमारी हैं कैथरीन, दोनों के बीच में विवाह होता है। और दहेज के रूप में बम्बई को बम्बई प्राप्त होता है, किसे प्राप्त होता है? चार्ल्स द्वितीय को, ठीक है। दहेज के रूप में जो है बम्बई किसे दिया जाता है? तो चार्ल्स द्वितीय मतलब कि इंग्लैंड को सम्राट को दिया जाता है, ठीक है। उसके बाद है कि जब गोवा मिल जाता है आपको, सॉरी गोवा नहीं बम्बई, जब गोवा चार्ल्स द्वितीय को मिल जाता है तो सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में जो है चार्ल्स द्वितीय इसे दस पाउंड वार्षिक किराए पर, दस पाउंड वार्षिक किराए पर किसे दे देते हैं? तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को दे देते हैं, ठीक है। किसे दे देते हैं? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को दे देते हैं। इसे नोट कर लीजिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है आपसे, घुमा फिरा के क्वेश्चन आपसे पूछता है, ठीक है।
उसके बाद नेक्स्ट है रंजीत सिंह ने तोपों, गोला और बारूद बनाने के कारखाने कहाँ पर स्थापित करता है? तो लाहौर और अमृतसर में स्थापित करता है। उसके बाद नेक्स्ट है कि आमेर के सवाई जयसिंह ने यूक्लिड के रेखागणित के तत्वों का अनुवाद कराया था, तो किस भाषा में? तो संस्कृत भाषा में कराया था, ये भी पूछा जाता है। उसके बाद है कि सरंगली मंदिर में शारदा देवी की मूर्ति निर्माण हेतु धन देने वाली मुस्लिम शासक का नाम क्या था? तो टीपू सुल्तान नाम था, ठीक है, टीपू सुल्तान नाम था। उसके बाद है कि लॉर्ड हेस्टिंग ने पेशवाई को समाप्त किया, तो जो लॉर्ड हेस्टिंग साहब हैं पेशवाई को कब समाप्त करते हैं? तो अठारह सौ अठारह ईस्वी में। The Pioneer समाचार पत्र का प्रारंभ जो है अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में जो है इलाहाबाद से किया था, तो किसके द्वारा किया गया था? तो जॉर्ज एलन के द्वारा, ठीक है, जॉर्ज एलन के द्वारा किया गया था। उसके बाद नेक्स्ट है कि अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में देसी भाषा वर्नाकुलर प्रेस एक्ट जो है अधिनियम से बचने के लिए रातों रात जो है अंग्रेजी भाषा में रूपांतरित की गई थी, तो उस पत्रिका का नाम क्या था? तो उस पत्रिका का नाम था अमृत बाजार। क्या नाम था? अमृत बाजार। ये सब क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद विविध में देखिए, विविध में है राजसी उपाधि अधिनियम। राजसी उपाधि अधिनियम ये पारित कब होता है? तो अठारह सौ छिहत्तर में पारित होता है। और पारित प्राधिकारी कौन है? तो ब्रिटिश संसद के द्वारा इसे पारित किया जाता है। और प्रावधान क्या है? तो महारानी विक्टोरिया जो है भारत की सम्राज्ञी नियुक्त होती हैं। कब? अठारह सौ छिहत्तर में ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, अठारह सौ छिहत्तर में। उसके बाद नेक्स्ट है कि विधवा पूर्ण विवाह अधिनियम। विधवा पूर्ण विवाह अधिनियम जो है ये कब प्रस्तुत किया जाता है? तो लॉर्ड डलहौजी के समय प्रस्तुत किया जाता है। और ये अधिनियमित कब होता है? तो माने कानून कब बन जाता है? तो 26 जुलाई अठारह सौ छप्पन को जो ये कानून बन जाता है। और तत्कालीन गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड कैनिंग। जब ये जब ये कानून बन जाता है उस समय गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड कैनिंग साहब थे, ठीक है, लॉर्ड कैनिंग साहब थे। और नियम जो है पंद्रह पंद्रह के तहत, ठीक है, नियम पंद्रह के तहत। और विधवा विवाह क्या हो गया? अब वैध हो गया। और उत्पन्न संतान जो विधवा से, जब विधवा का शादी हो जाता है किसी पुरुष से, तो उससे जो बच्चा पैदा होता था उसको भी अब वैध मान लिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट है कि बंगाल के नवाब और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, इसमें पहला है मुर्शिद कुली खान, अंतिम गवर्नर है मुगल सम्राट द्वारा स्वतंत्र रूप से बंगाल में नियुक्त, याद रखिएगा। इजारा व्यवस्था क्या है? तो भूमि बंदोबस्त में प्रारंभ होता है इजारा व्यवस्था। और राजधानी कहाँ पर बनाया जाता है? तो ढाका से मुर्शिदाबाद राजधानी को हस्तांतरित किया जाता है मुर्शिद कुली खां के द्वारा।
उसके बाद नेक्स्ट है अलीवर्दी खां, इनका कार्यकाल कब से कब तक रहता है? तो 1740 से 56 के बीच में रहता है। यूरोपीय शक्तियों की तुलना ये किससे करते हैं? तो मधुमक्खी के छत्ते से करते हैं, नोट कीजिएगा, ये पूछा जाता है एग्जाम में। और इनका एक प्रसिद्ध कथन है कि यदि उन्हें ना छेड़ा जाए, मतलब अंग्रेज को ना छेड़ा जाए तो वह शहद देगी, और यदि छेड़ा जाए तो वह जो है काट काट कर मार डालेगी, ठीक है, काट काट कर मार डालेगी, इसे नोट कीजिएगा। इसका आप लोग पीडीएफ ले लीजिएगा जिनके पास ये नहीं है, ठीक है, टेलीग्राम से। उसके बाद नेक्स्ट है, जब पूरा आधुनिक भारत अपलोड हो जाएगा तो आपको पीडीएफ हम दे देंगे। नेक्स्ट है सिराजुद्दौला, इनका कार्यकाल जो है 1756 से सत्तावन के बीच में रहता है। और अलीवर्दी खां का दौहित्र एवं उत्तराधिकारी कौन है? तो सिराजुद्दौला है। और इन्हीं के द्वारा जो है ब्लैक होल घटना जो कब होती है? 20 जून 1756। ब्लैक होल घटना आपको याद है ना कि 146 लोगों को एक ही कमरे में बंद कर दिया जाता है और 23 लोग जिंदा बचते हैं, बाकी लोग मर जाते हैं, याद है ना। उसके बाद है कि प्लासी के युद्ध में जो है रॉबर्ट क्लाइव से परास्त, तो प्लासी का युद्ध कब होता है? तो सत्रह सौ सत्तावन में होता है, ठीक है, सत्रह सौ सत्तावन में होता है। उसके बाद है मीर कासिम, इनका कार्यकाल कब से कब तक होता है? तो जो मीर कासिम साहब हैं इनका कार्यकाल जो है सत्रह सौ साठ से तिरसठ के बीच में होता है। यहाँ पर देखिए छोड़ दिया गया है, सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ साठ के बीच में कौन होता है? मीर जाफर होता है। कौन होता है? मीर जाफर होता है। और उसके बाद है मीर कासिम। मीर कासिम कब से कब तक होते हैं? सत्रह सौ साठ से तिरपन के बीच में होते हैं। और इनके द्वारा अलीवर्दी खां के उत्तराधिकारी नवाबों में जो है सबसे योग्य कौन थे? तो मीर कासिम ही थे। पूर्णिया तथा रंगपुर का जो है फौजदार ये रह चुके थे पूर्व में। और राजधानी जो है इनके द्वारा मुर्शिदाबाद से मुंगेर ट्रांसफ़र किया जाता है। कहाँ पर? मुंगेर ट्रांसफ़र किया जाता है। और आपको याद होगा कि ढाका से ढाका से जो है मुर्शिदाबाद राजधानी कौन ट्रांसफ़र करते हैं? तो मुर्शिद कुली खां, ठीक है, मुर्शिद कुली खां। और आप मुर्शिदाबाद से मुंगेर राजधानी कौन ट्रांसफ़र कर देते हैं? तो मीर कासिम। दोनों पॉइंट याद रखिएगा। उसके बाद है कि सेना का जो गठन है, सेना का गठन जो इनके द्वारा यूरोपीय पद्धति पर किया गया था सेना का गठन। और मुंगेर में जो है तोपों तथा तोड़ेदार बंदूक बनाने की व्यवस्था की गई थी, मतलब कारखाना की स्थापना की गई थी किसके द्वारा? तो मीर कासिम के द्वारा। और बक्सर के युद्ध में ये पराजित हो जाते हैं। तो बक्सर का युद्ध कब होता है? सत्रह सौ चौंसठ में जो है आपकी बक्सर का युद्ध होता है, ठीक है, सत्रह सौ चौंसठ में। उसके बाद नीचे आइए आप रॉबर्ट क्लाइव के बारे में देखिए। ये रॉबर्ट क्लाइव, इनके द्वारा जो है सिराजुद्दौला को हराया जाता है। कब हराया जाता है? सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी के युद्ध में, नोट कीजिएगा। उसके बाद है कि भारत में जो है ब्रिटिश प्रभुत्व की नींव रखने वाला गवर्नर कौन है? तो रॉबर्ट क्लाइव है। बंगाल, जो बंगाल का गवर्नर है कौन बनता है? तो बंगाल का जो पहला गवर्नर बनता है रॉबर्ट क्लाइव बनता है। और कब बनता है पहली बार? तो सत्रह सौ सत्तावन से साठ के बीच में, और बाद में भी गवर्नर बनता है। दूसरी बार कब बनता है? सत्रह सौ पैंसठ से सड़सठ के बीच में दूसरी बार बनता है। उसके बाद आपको याद रखना है इलाहाबाद की संधि, तो शाह आलम द्वितीय तथा शुजाउद्दौला के साथ में किया गया था। आपको याद है कि अलग अलग संधि किया गया था। शाह आलम द्वितीय के साथ में संधि कब किया गया था? तो जो शाह आलम द्वितीय कौन है? तो मुगल बादशाह हैं, तो इनसे किया गया था बारह अगस्त बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को। और जो शुजाउद्दौला है इनसे कब किया गया था? सोलह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ में किया गया था, ठीक है। उसके बाद आपको याद रखना है श्वेत विद्रोह। श्वेत विद्रोह जो है अंग्रेज सैनिकों का था और किसके शासनकाल में होता है? तो रॉबर्ट क्लाइव के शासनकाल में होता है। उसके बाद है संस्थापक। बंगाल में जो है लुटेरा राज का संस्थापक, जो संस्थापक कौन है? तो रॉबर्ट क्लाइव है। कौन है? रॉबर्ट क्लाइव। पूरे बंगाल को लूट लिया था रॉबर्ट क्लाइव ने, आपको याद भी होगा। उसके कारण बहुत ज़्यादा बंगाल में जो है सूखा भी पड़ता है, बहुत से लोगों की जान भी चली जाती है। उसके बाद है जन नेता। जो रॉबर्ट क्लाइव है वो एक तरीके से सैनिक था, एक सिंपल सैनिक था, क्लर्क था, उससे उससे एक बहुत बड़ा जो है नायक बन गया किसका? अंग्रेजों का। तो जननेता सैनिक के रूप में, ठीक है, जननेता सैनिक के रूप में। उसके बाद है कि भारत में जो है ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक कौन है? तो रॉबर्ट क्लाइव साहब हैं। कौन है? रॉबर्ट क्लाइव साहब है। इतना आपको नोट कर लेना, एग्जाम में पूछा जाता है। और उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखिए, प्लासी, ठीक है, प्लासी वर्तमान नाम इसका क्या है? यहाँ पर देखिए प्लासी है का युद्ध जो है, जो युद्ध जो है मैदान पश्चिम बंगाल राज्य के नादिया जिले में स्थित है। तो आपको याद रखना है कि जो प्लासी है वर्तमान में पूछता है कि किस राज्य में स्थित है, तो पश्चिम बंगाल में स्थित है। और किस जिले में स्थित है? तो नादिया जिले में स्थित है। और आपको याद रखना है कि भागीरथी नदी किनारे, ठीक है, भागीरथी नदी किनारे स्थित है प्लासी। कंपनी द्वारा नियुक्त दो उप दीवान दीवानी कार्य हेतु, तो दो उप दीवान कौन कौन थे नोट कीजिए, पूछा जाता है। तो मोहम्मद रजा खान ये कहाँ के दीवान थे? तो बंगाल के लिए दीवान थे। और जो सिताब राय हैं ये कहाँ के दीवान थे? तो बिहार के लिए दीवान थे। बक्सर के युद्ध के समय जो है बंगाल का नवाब कौन था? भी भी आई क्वेश्चन है। बक्सर के युद्ध के समय जो है बंगाल का नवाब कौन था? तो मीर जाफर था, ठीक है, मीर जाफर था, मीर जाफर था, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है कि बक्सर का युद्ध कब होता है, ये डेट याद रखिएगा, BPSC जो है डेट पूछता है, ठीक है, डेट याद रखिएगा कब कब होता है, तो 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को आपको युद्ध समाप्त हो जाता है, ठीक है, बक्सर का युद्ध। और मीर कासिम अवध के नवाब शुजाउद्दौला और दिल्ली के शासक शाह आलम द्वितीय बना अंग्रेजों के बीच में युद्ध होता है, ठीक है। किसके किसके बीच में होता है? तो मीर कासिम, मीर कासिम कौन है? तो बंगाल का अपदस्थ, ये जो है ना बंगाल का अपदस्थ नवाब है। और उसके बाद है अवध के नवाब शुजाउद्दौला और दिल्ली के जो बादशाह है शाह आलम द्वितीय, और किसके बीच में होता है? अंग्रेजों के बीच में होता है। और अंग्रेज का नेतृत्व कौन करता है बक्सर के युद्ध में? तो हेक्टर मुनरो, नोट कीजिएगा, मेजर हेक्टर मुनरो के द्वारा किया जाता है। बंगाल का उस समय तत्कालीन नवाब कौन था? तो मीर जाफर, ऊपर देख चुके हैं कौन था, मीर जाफर था, ठीक है। अच्छा, आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि जब आपके इलाहाबाद का संधि हो रहा था तो उस समय बंगाल का नवाब कौन था? कौन था? नजमा उद्दौला, नोट कीजिएगा, नजमा उद्दौला थे। नजमा उद्दौला कौन थे? तो मीर जाफर के बेटा था नजमा उद्दौला। उसके बाद है शाह आलम द्वितीय, ठीक है, शाह आलम द्वितीय, इनका कार्यकाल कब रहता है? 1759 से 1806 के बीच में इनका कार्यकाल रहता है। तो इलाहाबाद की दूसरी संधि के बाद घटनाक्रम देखिए यहाँ पर लिखा गया है, इलाहाबाद की संधि के बाद घटनाक्रम शाह आलम, ठीक है, शाह आलम द्वितीय के बारे में यहाँ पर बात किया जा रहा है। अंग्रेजी संरक्षण में चला गया शाह आलम द्वितीय, चला गया बक्सर के युद्ध के बाद। इलाहाबाद में इसे रखा गया और अवध के नवाब द्वारा छोड़े गए इलाहाबाद तथा कड़ा के क्षेत्र शाह आलम को प्रदान कर दिया जाता है, ठीक है। उसके बाद है 12 अगस्त, जो 12 अगस्त के साथ 12 अगस्त जो है इलाहाबाद का समझौता होता है, तो किसके किसके बीच में होता है? तो शाह आलम द्वितीय और अंग्रेजों के बीच में होता है। तो उसी के बारे में हमें बोल रहा है कि 12 अगस्त 1765 का जो है फरमान, ये फरमान में क्या था? तो कंपनी को जो है बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा की दीवानी मिल गई, एक तरीके से दीवानी दे दी गई, बंगाल का, बिहार का, उड़ीसा की दीवानी अस्थायी रूप से प्रदान हो गई अंग्रेजों को, ठीक है। उसके बाद है कि कंपनी द्वारा जो है सम्राट को 26 लाख रुपये पेंशन प्रतिवर्ष दिया जाएगा। कितने? 26 लाख रुपया जो है प्रतिवर्ष सम्राट को पेंशन के रूप में दिया जाएगा अंग्रेजों के द्वारा। और ये जो पैसा था किस पर आरोपित कर दिया गया था? तो आपको याद होगा जो अवध के नवाब हैं, जो अवध के नवाब कौन थे, उनका नाम क्या था? शुजाउद्दौला पर आरोपित कर दिया गया था। नेक्स्ट है डुप्ले के बारे में आपको पता होना चाहिए। पहली बार जो है यूरोपीय सेना को भारतीय व्यय पर जो है भारतीय राज दरबार में, जो भारतीय के भारत के शासक थे उससे उनके दरबार में नियुक्त करने की प्रथा किसने शुरुआत की थी? तो डुप्ले साहब ने। ये तो पूछेगा आपसे कि भारत में जो है सहायक संधि का जनक किसे माना जाता है? तो डुप्ले साहब को माना जाता है। डुप्ले साहब किस देश के थे? तो फ्रांस के थे डुप्ले साहब, ठीक है। उसके बाद सूरत, फ्रांस का भारत में पहला व्यापारिक कारखाना स्थापित होता है कहाँ पर? सूरत में। और कब स्थापित होता है? तो सोलह सौ में। कब स्थापित होता है? सोलह सौ अड़सठ में, ठीक है। उसके बाद आपको याद रखना है कि क्षेत्रीय राज पंजाब एवं मैसूर के बारे में पढ़ना है। तो सबसे पहले हम पंजाब के बारे में पढ़ेंगे। तो पंजाब के जो आपके शासक हैं उनका नाम क्या है? तो रंजीत सिंह उनका नाम है, ठीक है। इनका जन्म कब होता है? तो इनका जन्म जो है तेरह नवंबर सत्रह सौ अस्सी को होता है और सुकर चकिया मिसल में होता है, ठीक है, सुकर चकिया मिसल में होता है। और इनके पिता का नाम क्या था? तो महासिंह, महासिंह के घर में इनका जन्म होता है, ठीक है। उसके बाद है अमृतसर की संधि। अमृतसर की संधि जो है किसके किसके बीच में होता है? तो महाराजा रंजीत सिंह और अंग्रेजों के बीच में होता है। और कब होता है? तो 25 अप्रैल 1809 ईस्वी को होता है। उसके बाद है कि चिनाब नदी के बारे में याद रखिएगा। चिनाब नदी में जो है गिरी जमान जमान शाह, जमान शाह कौन है? एक अफगानिस्तान का शासक था, उस समय बहुत पावरफुल शासक था। तो चिनाब नदी में गिरी जमान शाह की जो तोपों तोपों को जो है निकलवा कर वापस जमान शाह के पास कौन भिजवा देता है? तो रंजीत सिंह, ठीक है, रंजीत सिंह भिजवा देते हैं। और उसके बाद क्या है कि जो जमान शाह है लाहौर पर रंजीत सिंह को अधिकार करने की अनुमति दे देता है, सिर्फ खुश होकर कि बताओ एक बंदे ने तो पानी से निकलवाया और घर भी पहुंचवा दिया, तो उससे खुश होकर जो है लाहौर पर रंजीत सिंह को जो है अधिकार करने का अनुमति दे दिया कौन? जमान शाह ने। उसके बाद है कि सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में जो है लाहौर पर अधिकार कर लिया जाता है, ठीक है, और अधिकार कर लिया जाता है और लाहौर को अपनी राजधानी बनाया जाता है रंजीत सिंह के द्वारा। उसके बाद है जमान शाह ने राजा की उपाधि दी, तो राजा की उपाधि किसने दी? रंजीत सिंह को, तो जमान शाह ने। और लाहौर को अपना, लाहौर का अपना सूबेदार माना, ठीक है, जो लाहौर था उसका अपना सूबेदार किसे माना? रंजीत सिंह को माना जमान शाह ने, ठीक है। उसके बाद है अठारह सौ पाँच ईस्वी में भंगी मिसल से अमृतसर को छीन लिया जाता है रंजीत सिंह के द्वारा, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। भंगी मिसल से आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि कितने मिसल थे, कितने मिसल थे, आप लोग कमेंट करके बताइएगा। उसके बाद है शाह शुजा, रंजीत सिंह को जो है कोहिनूर जो हीरा है उपहार में देता है। तो जो शाह शुजा कौन है? ये भी आपके अफगानिस्तान के शासक हैं, जो उपहार के रूप में जो है कोहिनूर हीरा को रंजीत सिंह को दिया जाता है इनके द्वारा। उसके बाद आपको याद रखना है विक्टर जाकमा, ये फ्रांसीसी पर्यटक हैं जो रंजीत सिंह की तुलना किससे करता है? तो नेपोलियन बोनापार्ट से रंजीत सिंह का तुलना करता है, ठीक है। उसके बाद है फ़कीर अजीजुद्दीन, फ़कीर अजीजुद्दीन रंजीत सिंह का विदेश मंत्री है। ये प्रसिद्ध कथन किसका है? तो नोट कीजिएगा, ये पूछा जाता है प्रसिद्ध कथन कि ईश्वर की इच्छा थी, ईश्वर की इच्छा थी कि मैं सब धर्मों को एक निगाह से देखूं, इसलिए उसने दूसरी आंखें को, जो दूसरी आँख थी उसकी भी रोशनी ले ली। तो किसका कथन था? तो रंजीत सिंह का कथन था, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है पंजाब, ठीक है, पंजाब। तो जो लाहौर है, जो लाहौर है रंजीत सिंह की राजनीतिक राजधानी थी, लाहौर राजनीतिक राजधानी थी। अमृतसर धार्मिक राजधानी थी, धार्मिक राजधानी थी। दोनों पर रंजीत सिंह ने क्या किया था? अपने ताकत के दम पर अधिकार किया था, लाहौर पर भी और अमृतसर, ठीक है। अमृतसर को किससे छीना था? तो भंगी मिसल से, ठीक है, भंगी मिसल से। नेक्स्ट है पंजाब। अठारह सौ उनचास ईस्वी में जो है द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध की समाप्ति हो जाती है। कब? अठारह सौ उनचास को। और पंजाब का ब्रिटिश साम्राज्य पर एक तरीके से अधिकार हो जाता है, पंजाब का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय कर लिया जाता है। तो कब कर लिया जाता है? तो अठारह सौ उनचास में, अठारह सौ उनचास में कर लिया जाता है। और तीन सदस्यीय परिषद का गठन किया जाता है, तीन सदस्यीय परिषद का गठन किया जाता है पंजाब पर शासन हेतु। किसके द्वारा? तो लॉर्ड डलहौजी के द्वारा गठन किया जाता है। और इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? जो तीन सदस्यीय आपके परिषद है, तो अध्यक्ष होते हैं sir Henry Lawrence, sir Henry Lawrence. और सदस्य कौन होते हैं? तो जॉन लॉरेंस, ठीक है, जॉन लॉरेंस और Charles Grenville, Charles Granville sorry Grenville और मानसेले, ठीक है, मानसेले, नोट कर लीजिएगा, इतना आपको याद रखना है। उसके बाद नीचे देखिए नेक्स्ट पॉइंट है दिलीप सिंह के बारे में आपको याद रखना है, दिलीप सिंह के बारे में, ठीक है। तो अंतिम सिख सम्राट कौन था? तो जो अंतिम सिख राजा राजा कौन था? तो दिलीप सिंह थे, दिलीप सिंह थे। और इनका जो कार्यकाल कब से कब तक रहता है? तो अठारह सौ तैंतालीस से अठारह सौ उनचास के बीच में इनका कार्यकाल रहता है। और धर्म परिवर्तन कर जो है ये सिख से ईसाई बन जाते हैं। धर्म परिवर्तन कर जो है शुरुआत में सिख होते हैं, लेकिन ये अपना धर्म परिवर्तन कर ईसाई बन जाते हैं। और दिलीप सिंह के द्वारा जो है रूस की यात्रा की गई थी, ये स्टेटमेंट पूछा गया था आईएएस में, ठीक है, इसीलिए यहाँ पर इसको लिख दिया गया है। उसके बाद है कि पलायन, अंग्रेजों से पेंशन लेकर ये ब्रिटेन चले गए। कहाँ चले गए? अंग्रेजों से पेंशन लेकर ये ब्रिटेन चले जाते हैं। और उसके बाद है कि इनका निर्धन जो कब हो जाता है, इनकी मौत कब हो जाती है? तो अक्टूबर अठारह सौ तिरानवे में। और कहाँ पर होती है इनकी मौत? तो पेरिस में इनकी मौत हो जाती है, फ्रांस में। और इनका जो अंत्येष्टि जो है कहाँ पर किया जाता है? इनका जो अंत्येष्टि है किया जाता है इंग्लैंड में। मौत होती है इनका पेरिस में और इसका जो अंतिम संस्कार किया जाता है इंग्लैंड में, ठीक है। नेक्स्ट है चिलियावाला युद्ध, ये कब होता है? तो तेरह जनवरी अठारह सौ उनचास को। ये जो आपके चिलियावाला युद्ध है ये बिहार दरोगा में पूछा गया था, शायद बिहार दरोगा दो हज़ार उन्नीस में हुआ था ना, दो हज़ार उन्नीस में ये क्वेश्चन को पूछा गया था, आप लोग जाके देख सकते हैं। तो बहुत से बच्चों को पता भी नहीं चला कि चिलियावाला कोई युद्ध भी होता है। तो कब हुआ था? तेरह जनवरी अठारह सौ उनचास को हुआ था, ठीक है। और इसमें आपको याद रखना है कि लॉर्ड गफ, जो लॉर्ड गफ है अंग्रेजी सेना का नेतृत्व करता है और सिख सेना का नेतृत्व कौन करता है? तो शेरशाह। कौन करता है? शेरशाह करता है। इसका परिणाम क्या होता है? इसमें कोई ना जीतता है ना कोई हारता है, यानी कि अनिर्णयित परिणाम होता है। और उस समय जो अठारह सौ उनचास में तत्कालीन गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड डलहौजी, लॉर्ड डलहौजी थे। इसे नोट कर लीजिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। किसके किसके बीच में हुआ था? तो सिख और अंग्रेजों के बीच में हुआ था चिलियावाला युद्ध। और कब हुआ था? तेरह जनवरी अठारह सौ उनचास को। उसके बाद अब मैसूर के बारे में देखिए, ठीक है। मैसूर के बारे में सबसे पहले प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध कब होता है? तो सत्रह सौ सड़सठ से और सत्रह सौ सड़सठ से सेवेंटी सिक्सटी नाइन के बीच में होता है, ठीक है। सेवेंटी सिक्सटी सेवन से सेवेंटी सिक्सटी नाइन के बीच में होता है आपका प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध। और किसके किसके बीच में होता है? तो अंग्रेज, अंग्रेज एवं हैदर अली के बीच में होता है। और इसमें विजयी कौन होते हैं? तो हैदर अली जो है विजयी हो जाते हैं, जो मैसूर के शासक थे। और तत्कालीन उस समय जो अंग्रेज गवर्नर कौन थे? तो उस समय जो तत्कालीन अंग्रेज गवर्नर थे उनका नाम था बेरे लस्ट, बेरे लस्ट उनका नाम था। और युद्ध जो आपके समाप्त किस संधि के माध्यम से होती है? तो मद्रास की संधि के माध्यम से युद्ध समाप्त होता है। और कब समाप्त होता है? तो चार अप्रैल सेवेंटी सिक्सटी नाइन को, ठीक है। चार अप्रैल सेवेंटी सिक्सटी नाइन को युद्ध समाप्त हो जाता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है द्वितीय, ये तो पहला हो गया। अब देखिए द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध ये कब होता है? तो सत्रह सौ अस्सी से चौरासी के बीच में होता है, ठीक है। सत्रह सौ अस्सी से चौरासी के बीच में होता है। हैदर अली जो है, हैदर अली जुलाई सत्रह सौ अस्सी में जो है कर्नाटक पर आक्रमण करता है और कर्नल बेली के नेतृत्व वाली अंग्रेजी जो सेना को हराकर जो है आरकाट पर अधिकार कर लेता है। एक क्षेत्र है आरकाट पर अधिकार कौन कर लेता है? हैदर अली कर लेता है, ठीक है। उसके बाद इसी में आगे है कि टीपू जो है, टीपू पिल्ली पिल्लीलूर पिल्लीलूर पर जो है हेक्टर मुनरो की सेना को पराजित कर देता है। आगे नेक्स्ट है सत्रह सौ इक्यासी में जो है हैदर अली बनाम आयरकुट, ठीक है। सत्रह सौ इक्यासी में जो है हैदर अली बनाम आयरकुट, ठीक है, ये युद्ध होता है। उसके बाद है कि पोर्टोनोवो, पोलीलूर और सेलिंग सेलिंगूर, ये आयरकुट ने जो है हैदर अली को हराया। आयरकुट ने जो है हैदर अली को कहाँ कहाँ पर हराया बाद में सत्रह सौ इक्यासी में? तो पोर्टो नोवो में, पोलीलूर में, सेलिंगूर में आपके हराता है। उसके बाद है कि दिसंबर जो है सत्रह सौ बिरासी में जो है हैदर अली, जो हैदर अली हैं, जो टीपू सुल्तान है, उनके पिताजी हैदर अली का मौत हो जाता है, मृत्यु हो जाती है।
उसके बाद नेक्स्ट है सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में जो है जब इनकी मौत हो जाती है तो फिर बाद में सत्रह सौ चौरासी में एक संधि की जाती है अंग्रेज़ों और टीपू सुल्तान के बीच में। उस संधि का नाम क्या है? तो मंगलौर की संधि। नोट कीजिएगा जो दूसरा युद्ध समाप्त हुआ है मंगलौर की संधि के माध्यम से समाप्त हुआ है और पहला युद्ध जो है मद्रास की संधि के माध्यम से समाप्त हुआ है। ठीक है, तो यहाँ नीचे लिखा गया है द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध का समापन जो है युद्ध, युद्ध नहीं युद्ध, युद्ध का जो बार का समापन हुआ है मंगलौर की संधि के माध्यम से। नेक्स्ट है कि तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध ये कब होता है? तो तीसरा जो आंग्ल मैसूर युद्ध है ये होता है सत्रह सौ नब्बे से बानवे के बीच में होता है। और किसके किसके बीच में होता है? तो एक साइड में आपकी त्रिगुट था, त्रिगुट में कौन कौन थे? तो कार्नवालिस था, उस समय मराठा था और हैदराबाद का निजाम था। और अकेले कौन थे? टीपू सुल्तान थे। अकेले कौन थे? टीपू सुल्तान थे। और इस युद्ध में जो है टीपू सुल्तान पराजित हो जाते हैं और इनके साथ जो है श्रीरंगपट्टनम की संधि की जाती है, श्रीरंगपट्टनम की संधि की जाती है। और इसके माध्यम से जो है टीपू का आधा राज जो है अंग्रेज़ों तथा उनके साथियों के द्वारा छीन लिया जाता है। जो अंग्रेज का जो टीपू सुल्तान थे इनका पूरा राज था, तो आधा राज जो है इनका इंपॉर्टेंट जो लोकेशन था ना, जो इन अब जो समुद्री इलाका वाला लोकेशन था, जो समुद्र से लगता था इनका लोकेशन, इस सारे जो लोकेशन था इनसे छीन लिया गया। किन से? टीपू सुल्तान से। और साथ में टीपू से जो है तीन करोड़ रुपये, तीन करोड़ रुपया वसूला गया। कितना? तीन करोड़ रुपया युद्ध क्षति के रूप में वसूली गई। और यहाँ तक तो जो जब ये पैसा नहीं चुकाए थे तो इनके दो बेटे थे, उनको अंग्रेज़ों ने बंधक बना लिया था। ठीक है, अंग्रेज़ों ने उनके बेटे को बंधक बना लिया था। उसके बाद नीचे है कि श्रीरंगपट्टनम की जो संधि है ये कब होती है? तो मार्च सत्रह सौ बानवे ईस्वी को होती है, टीपू सुल्तान और कार्नवालिस के मध्य में होती है। और ये परिणाम क्या है? तो तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ नब्बे से बानवे में आपके समाप्त होता है। देख चुके हैं, उसी बात को यहाँ पर लिख दिया गया है। ठीक है, तो किसके किसके बीच में होता है श्रीरंगपट्टनम की संधि? तो टीपू सुल्तान और कार्नवालिस के मध्य में होता है। ठीक है, कार्नवालिस के मध्य में होता है। उसके बाद है चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध, ये लास्ट वाला युद्ध है। तो इसमें जो है सत्रह सौ कब होता है? तो सत्रह सौ निन्यानवे में जो है चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध होता है। इसमें टीपू सुल्तान की मौत हो जाती है, इसमें टीपू सुल्तान की मौत हो जाती है। और अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया? तो बेलेजली और स्टुअर्ट के द्वारा किया गया, बेलेजली और स्टुअर्ट के द्वारा किया गया। और इसके बाद जो है पूरा आपके जो मैसूर राज्य है उसे अपने अंदर में ले लिया जाता है अंग्रेजों के द्वारा। और यहाँ पर एक कठपुतली कठपुतली शासक को बैठाया जाता है मैसूर में। ठीक है, कठपुतली शासक को मैसूर में बैठाया जाता है। और महत्वपूर्ण जो तथ्य है इसे देख लीजिए, एग्जाम में पूछे जाते हैं। टीपू सुल्तान ने जो है श्रीरंगपट्टनम को अपनी राजधानी बनाया, तो पूछा जाएगा कि जो टीपू सुल्तान ने अपनी राजधानी कहाँ पर बनाता है, तो श्रीरंगपट्टनम को अपनी राजधानी बनाया। और यहीं पर जो है जैकोबियन क्लब की स्थापना की, जो फ्रांस का था जैकोबियन, तो उसी क्लब की स्थापना आपके टीपू सुल्तान करता है।
मैसूर विजय की खुशी में जो है आयरलैंड के लॉर्ड समाज द्वारा वेलेजली को प्रदत्त उपाधि, तो कौन सी उपाधि दी? तो माकीवस, माकीवस की उपाधि दी। उसके बाद नेक्स्ट है चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद जो है अंग्रेजों ने मैसूर की गद्दी पर पुनः अडियार वंश, क्या बोले आपको, अडियार वंश के एक बालक कृष्णराज को बिठा दिया तथा कनारा, कोयम्बटूर और श्रीरंगपट्टनम को अंग्रेजी राज में मिला लिया गया। ठीक है, अंग्रेजी राज में मिला लिया गया। और जो बाकी क्षेत्र था उस पर किसे बैठा दिया गया? तो एक अपनी कठपुतली नवाब को बैठा दिया गया जो अडियार वंश का था, एक बच्चा था और उसका नाम क्या था, कृष्णराज को बैठा दिया गया। ठीक है, अब देखिए इसके बाद जो भी सेकंड वीडियो में आएगा, क्योंकि वीडियो फिर बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा और लास्ट में हम लोग लास्ट में एक बार मर्ज करके आपको दे देंगे। ठीक है, जब तक आप पार्ट बाय पार्ट देखिए, कोशिश करेंगे कि ज़्यादा बड़ा वीडियो ना हो, पता नहीं हमें पता भी नहीं है कितना बड़ा वीडियो बन गया होगा। आप लोग को वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ठीक है, थैंक यू.